Hi दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जैसे video के टाइटल से आप लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या कहने वाला हूँ। हाँ बिल्कुल सही। जैसे अरेंज मैरिज में क्या होता है, उसमें आपके lifepartner को डिसाइड करने वाले आपके पेरेंट्स होते हैं। और सेम अब अगर आप किसी से प्यार करते हैं, उसमें आप उस lifepartner को खुद चूज़ करते हैं कि मैं इससे शादी करूँगा। दोनों तरह से ही शादी होती है, अरेंज मैरिज में भी शादी होती है, उसका जो लास्ट पॉइंट होता है शादी, और खुद से अगर आप प्यार करते हैं किसी से तब भी शादी ही होती है। अब बात ये होती है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि खुद से शादी करते हैं तो वो ज़्यादा लॉन्ग रन चलता नहीं है, जल्दी डिवोर्स हो जाता है, और अरेंज मैरिज अरेंज मैरिज करना चाहिए सो that कि लॉन्ग रन जाती है, फैमिली सपोर्ट होता है, कुछ भी अनबन होते हैं तो फैमिली सपोर्ट कर लेती है। लेकिन देखिए आ, मैं इस video को बना तो रहा हूँ, लेकिन मैं ये ध्यान नहीं रख रहा हूँ मैं एडिटिंग कैसे हो रही है या मैं दस पंद्रह बार रिकॉर्ड करूँ तब आपको सुनाऊँ, ऐसा कुछ है नहीं। जो मेरे दिल में है वो आप लोगों से शेयर करूँगा। देखिए बिल्कुल सही बात है कि वहाँ फैमिली सपोर्ट मिलता है, लेकिन जो मेरी एक्सपीरियंस है वो यहाँ जाती है कि क्या होता है ना, अगर आप किसी को बहुत प्यार करेंगे, ये रिश्ता पता है कैसे चलता है? ये चलता है प्यार से, इज्जत से, केयर से, लॉयल्टी से, सिंसियरिटी से, पंक्चुअलिटी से। कुछ ऐसे अदाएं होनी चाहिए आपके अंदर, आपके कैरेक्टर के अंदर, जो दूसरे का दूसरे को दूसरे को बहुत पसंद हो, बेहद पसंद हो उसे। और सिर्फ पसंद ही ना हो, कुछ ऐसी छोटी छोटी चीज़ें, जैसे मैं आपको बता दूं, उनकी गलतियों को नज़रअंदाज करना, उन्हें इतना प्यार कर, करना कि उन्हें कभी किसी ने किया ही ना हो, उनके लिए छोटी छोटी चीज़ें करना, उनको अगर लड़की हो तो उनको दुनिया की मतलब ऐसी लड़की बना बना देना, उन्हें ऐसा फील हो कि मैं दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की हूँ कि मुझे इतना अच्छा पार्टनर मिला है। अगर कोई लड़का है उसे इतनी इज्जत करना, लड़कों को क्या पसंद है, उनको रिस्पेक्ट करें, उनकी केयर करें, उनके थ्रू उनके टुवर्ड्स लॉयल रहें। और लड़कियों को क्या पसंद है, उनको बहुत केयर करें, उनके साथ लॉयल रहें, उनको उनके दुख में उनको सपोर्ट दें, उनको इतना प्यार करें। उन्हें छोटी छोटी अदाएं बहुत अच्छी लगती हैं। थोड़ा सा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम्हारे लिए ये करूँगा, और करना भी चाहिए, उन बातों को एक्शंस में भी लाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, उन्हें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इस रिश्ते की एक नींव होती हैं। जैसे अगर आ, आपका रिश्ता बहुत अच्छा है, लेकिन अचानक आपने आपने उस अगर वो लड़की है, आपने उनकी अम्मी को कुछ कह दिया, उनके भाई को कुछ कह दिया, उनके पापा को कुछ कह दिया, ये अच्छी बात नहीं है। ये एक आ, अच्छा इंसान होने की एक आ, सिम्टम नहीं है। उनको भी प्यार करें जिससे आपकी बीवी प्यार करे या जिससे आप प्यार करते हैं, जिन्हें वो प्यार करे, उनकी इज्जत करना स्टार्ट करें।
और सेम उस लड़की के लिए मैं कहना चाहूँगा कि उसके अगर शोहर हैं या उनके जो जिससे वो प्यार करती हैं, उनके रिश्तेदारों से उनकी उनकी उनके मम्मी पापा को रिस्पेक्ट करें। बहुत सारी चीज़ें हैं और मुझे नहीं लगता कि इस video में सारी चीज़ें मैं बता पाऊँगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको सारी चीज़ें आपको बता पाऊँ। तो मुझे कहने का मतलब मेरा बस इतना सा है, आप ये सब भूल जाइए कि खुद से शादी करनी चाहिए या पेरेंट्स की मर्ज़ी से शादी करना चाहिए बस, लेकिन जिससे आप शादी कर रहे हो ना, वो होना कैसा चाहिए और उसे होने में जैसा आप उनके अगर हो भी गई गलती से, मतलब अरेंज मैरिज होते हो जाती है कभी कभी, अब यार आप ऐसा सोचते हैं यार ये तो नहीं है, हमेशा अपने दिल को ये कहना ये ठीक नहीं है, मुझे यहाँ करना चाहिए, मुझे कभी कोसते मत रहो, उन्हें क्रिटिसाइज़ मत करो, बस ये सोचो कि तुम्हें क्या चीज़ पसंद है उन्हें बना डालो वैसा, अपने प्यार से अपने कैरेक्टर से आप किसी को भी बदल सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हैं, आप उन्हें प्यार, अरे किसी इंसान को प्यार करते तो देखो पत्थर तक पिघलता है प्यार से इंसान की, तो छोटी सी बात है। बस आइंदा आ, मैं बहुत सारी चीज़ें ऐसी लाऊंगा बहुत सारी वीडियोस में कि आपको बता पाऊँ सच में एक रिश्ते को, वो माँ के साथ हो, भाई के साथ हो, बहन के साथ हो, बीवी के साथ हो, आ, अपने मम्मी पापा के साथ हो, कैसे रहना चाहिए और कैसे इस रिश्ते को अच्छा बनाना चाहिए, वो सब आपको ज़रूर बताऊंगा। और उम्मीद करता हूं कि आपको ये video बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much, tata, bye bye.